नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ मैं आप सबका एक बार फिर से टेक्निकलस में आप में से बहुत लोगों ने हमसे प्रश्ण पूछा कि बटैलियन और लाइट इंफेंट्री में क्या अंजर होता है आज हम इस वीडियो में ये सारी चीजे जानने की कोशिश करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं दरसल जब भारत को आजाती मिली थी उसके बाद भारत में किसी जाती, संप्रदाय, समुदाय धर्म अत्वा छेत्र के आधार पर कोई नई रेजिमेंट बनानी की बजाए ऐसा सेने बल खड़ा करनी की नीती रही है जिसमें भारत इंफेंट्री के तौर पर पूरे देश का प्रतिनी धित्व हो लेकिन मौझूदा समय में भारत में चाती इवं छेत्र के आधार पर अनेक रेजिमेंट्स हैं जैसे गुर्खा, डुग्रा, गड़वाल, चाट, मद्रास, असमादी भारत में आज भी लाइट इंफेंट्री मौझूद है आपको बता दी कि एतिहासिक रूप से लाइट इंफेंट्री रेजिमेंटों ने समाने पैदल सेना की तुलना में हलके हत्यारों और उपकरण को धोया और इन्हें व्यक्तिकत रूप से लड़ने के लिए प्रशिक्षित किया गया जो कि समाने पैदल सेना को एक तरह से कवर देती है हला कि बिटिश सेना में लाइट इंफेंट्री की समाने पैदल सेना की तुलना में जादा मार्च करने की शमता थी जिसके करण उनका इस्तमाल बार-बार किया जाता था ऐसी स्थिती में वे सामाने पैदल सेना की तरह ही लड़ते थे 19 वे शतापती के तोरान जैसे ही हत्यार और उपकरण विक्सित हुए सामाने और लाइट इंफेंट्री के बीच अंतर कम हो गया 1914 के अधिकान सेनाओं में दोनों के बीच कोई वेभारिक अंतर नहीं था लाइट इंफेंट्री का जो टाइटल था उसे परकरार रखा गया आजकल लाइट इंफेंट्री वे यूनिटे हैं जिनका मैन परस्टनल कैरियर्स, लॉरीज या मैकिनाईज इंफेंट्री फाइटिंग विकल में यात्रा करने के बजाए ये लोग मार्च करते हैं लेकिन अब आधुनिक लाइट इंफेंट्री सामाने पैदल सेना के तुल्ला में अधिक भारी सामान ले जाते हैं उनके पास राशन, हत्यार, गोला बारू, कपड़े, बिस्तर उन सब चीजों को से अपने साथ ले जाना पड़ता है हलकी पैदल सेना के पास कठीन लक्षों के खिलाफ सेनिकों को बैकप करने के लिए कोई हतियार नहीं है इसका मतलब यह है कि कोई मोटार, कोई भाली टैंक विरोधी हतियार, कोई विमान विरोधी हतियार नहीं बस इनके पास राइफल्स और मशीनगर और शायद कुछ ग्रिनेड लॉंचर होते हैं वास्ता में लाइट इंफैंट्री को सेना की रेजिमेंट बचालियन जैसी उननस सेवाओं में तैनारत नहीं किया जाता और यदि वे कभी बहार होते हैं तो मामूली कारे जैसे कि कभजे वाले शेत्रों पर पहलेदारी यानि कि पैट्रोलिंग रखवाली आधी करना होता है लेकिन आज कर लाइट इंफैंट्री को भी कई समान भूमिकाओं के लिए प्रशिशित किया जाता है जहां तक भारतिय सेना का सवाल है अब लाइट इंफैंट्री और बचालियन या फिर रेजिमेंट्स में जादा अंतर नहीं है सभी मैकिनाइज इंफैंट्री पैदल सेना है लेकिन सभी पैदल सेना मैकिनाइज इंफैंट्री नहीं है Infantry में 3 शेरने आती हैं जिसमें Mechanized Mounted और Light Mechanized Infantry Unit Bradley और Strikers का इस्तमाल करती है जब कि Mounted को अब सर्वी से बाहर कर दिया गया है जिसमें आम तोर पर घुर्सवार पैदल सेना, उंट पैदल सेना या फिर साइकल और मोटर साइकल वाली सेना सामिल थी आपको उता दे कि सेना में 4 मुख्य लाइट Infantry सेना डिविजन 101 में Airborne है जिसमें 82 में Airborne 25 में Infantry Division और 10 में Mountain Division है जब कि Mechanized Infantry में डिविजनों में Infantry 1, Infantry 2, Infantry 3, 4, 1st Cavalry और 1 आर्म डिविजन है बक्तरबंद वहानों और टैंकों के साथ Mechanized Army काम करती है जो कि Light Infantry के प्लाटून में पाई जाने वाले भारीत हत्यार दस्तों की जगा लेते हैं व्यक्तिकर ब्रिगेड में एक बक्तरबंद रेजिमेंट भी होती है और साथ ही एक Mechanized तोप खाने की यूनिट्स भी होती है Light Infantry के पास किसी भी तरीकी का कोई आर्मर यूनिट्स नहीं होती है 22 और 101 वी और 25 आईडी सभी उनकी तेनाथी के प्रात्मिक साधनों तक सीमित है आपको उतादी की एक हमले के दोरान टैंक तुश्मन को नस्ट कर देते हैं आर्टलेरी गन से निशाना साधा जा सकता है वायस सेना विनाश कर सकती है लेकिन जिन ठिकानों को खत्म कर दिया जाता है उस जगा को सीक्यर करने के लिए लाइट इंफेंट्री की जरूत पड़ती है इसलिए लाइट इंफेंट्री का काम महतुपुन हो जाता है आपको उत्तादि की टैंक तेजी से आगे बढ़ते हैं करीबं 30-40 किलो मिटर पति घंते के रफ्तार से लेकिन जहां सड़के नहीं होती है वहाँ पर केवल पैदल सेना 5-6 किलो मिटर पति घंते के रफ्तार से आगे बढ़ सकती है क्योंकि सामाने वहान क्रॉस कंट्री नहीं जा सकते हैं इसलिए टैंक को और पैदल सेना के बीच अंतर करना एक गलत मेल होगा टैंक अपने मिशन को पूरा कर देते हैं और पैदल सेना पीछे रहती है लेकिन दुश्मन फिर से उन जगाओं का लाव उठा सकता है इसलिए उन्हें फिर से दुबारा प्राप करने की कोशिश की जाती है ऐसे में लाइट इंफेंट्री का रूल काफी में तपुण हो जाता है पैदल सेना को मैचिंग गतिशीलता प्रदान करने की अवश्कत है हाला कि अभी पैदल सेना को matching mobility यानि की matching गतिशीलता परदान करने की आवशकता है इसलिए उन्हें बक्तरबंद वाहों में रखा जाता है जिससे कि अच्छी cross country mobility हो और ये cross country वाहन और उन कारियों के लिए स्थाई रूप से प्रशिक्षित पैदल सेना mechanized infantry हो जाती है light infantry सेना आम तोर पर किसी भी operation में पैदल रूप से युद लड़ती है जबकि mechanized infantry motorized transportation के रूप से लेस है आम तोर पर पक्तरबंद जैसे कि army personal carriers, IFV आदी लेकिन कभी कभी नियमित पैदल सेना को वाहनों के द्वारा सायता दी जाती है यदि उनके पास उदेश के लिए खुला रास्ता है और परिवन सुविता उपलब्ध है इसका सबसे बड़ा उधारन है 2003 में Marine Invention of Iraq जिसमें कि समुदरी पैदल सेना की युणिटों को mechanized नहीं किया जाता है लेकिन ये इस गती से आगे बढ़ रही थी कि अधिकांश युणिटे अपने उदेश पर आगे बढ़ने के लिए एवी और अन्य मेकनाइस्ट मेथट्स का स्तमाल करती थी दोस्तों आपने जाना के infantry और मेकनाइस्ट इंफेंट्री में क्या उन्तर है गरत्मान में भारतिया से इना लाइट इंफेंट्री का स्तमाल करती है लेकिन अब वो पहले जैसे नहीं है बलकि अत्यादुने एक हत्यार और तेज गती शीलता के लिए उन्हें बक्तरबंद वाहनों से भी लेस किया गया है दोस्तों आपको क्या कहना इस वीडियो के संब्द में आप मुझे कमें स्रिक्षम लेकर जरूर बता है इस वीडियो के लिए इतना है मिलता है वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन जैभारत